So hey everyone this is kd_kunal और भाई जिस चीज़ का इंतज़ार था ना वो आज आपके सामने है। हाँ तो भाई फाइनली Tata Curvv जो है लॉन्च हो चुकी है एंड ये इसका ईवी वाला वेरिएंट आप देख रहे हो। इसमें आपके ईवी में सात वेरिएंट आने वाले हैं। Tata Curvv क्रिएटिव जिसमें 45 के डब्ल्यू एच की बैटरी आने वाली है, वहाँ से शुरू होता है। और Tata Curvv ev empowered plus ये आने वाली है। प्राइसिंग रेंज की मैं बात करूँगा, अभी सारी कुछ बात करने वाला हूँ। वीडियो को जो है एंड तक वॉच करते रहें तो देखते रहें। तो भाई सामने जो आप मेरे वेरिएंट देख रहे हो वो आपका Tata Curvv ev empowered plus A fifty five, यानी कि एकदम टॉप वेरिएंट आप मेरे सामने देख रहे हो। इसका फुल डिटेल वीडियो जो है ये होने वाला है एंड इसमें क्या कुछ फीचर्स आपको ऑफर कर दिए जाते हैं उसकी मैं प्रॉपर बात करने वाला हूँ। सबसे पहले तो बात कर लेते हैं भाई गाड़ी की जो है स्पीड वगैरह की एंड क्या कुछ इसमें आपको रेंज मिल जाती है उसकी। तो इसमें आपको 502 किलोमीटर से 585 किलोमीटर तक की रेंज मिलने वाली है इस Tata Curvv ev में। एंड एक और अच्छी बात आपको यहाँ पे देखने को मिलेगी वो क्या, ये की। हाँ भाई, तो टाटा ने इस बार जो है की भी चेंज कर दी है और ये काफ़ी ज़्यादा प्रीमियम लग रही है भाई। ये की आप खुद देखो और कमेंट करके बताओ टाटा के लिए भाई ये एक लाइक तो बनता है। एंड चैनल को भाई कर लो सब्सक्राइब ताकि आपको जो है न्यू न्यू वीडियोस जल्द ही मिलती रहें। यहाँ पे आपको ये बोनट पे डिज़ाइन देखने को मिल जाता है जो कि आपको फ्रंट से कुछ कुछ हद तक जो है नेक्सॉन तक देखने को, मतलब नेक्सॉन की तरह देखने को लगेगी ये गाड़ी थोड़ी बहुत। यहाँ पे डी आर एल्स भी आपको सेम तरीके के देखने को मिल जाते हैं। तो ये गाड़ी जो है मैं बताऊँ तो बहुत ज़्यादा जो है तगड़ी होने वाली है यार। फ्रंट में यहाँ पे आपको टाटा का लोगो मिलता है, जहाँ आप हटा के मतलब इसको जब आप ऊपर खींचोगे तो वहाँ से आप जो है इसको चार्ज भी कर सकते हो। एंड नीचे आपको मिल जाता है ये प्रोजेक्टर सेटअप। यहाँ पे आपको मैं प्रोजेक्टर सेटअप की अगर मैं बात करूँ, फुली एलईडी मिल जाता है एंड काफ़ी प्रीमियम लुक्स देता है इसे। मतलब यहाँ पे देखो क्या स्पोर्टी डिज़ाइन दिया गया है यहाँ पे, सिल्वर ट्रीटमेंट। और ये जो सिल्वर ट्रीटमेंट आप देख रहे हो ना, ये बहुत ज़्यादा इंटीग्रेट मतलब एक तगड़ी थीम के साथ दिया गया है। फ्रंट कैमरा मिल जाता है, यानी कि इसमें आपको 360 डिग्री कैमरा मिलने वाला है। एंड यहाँ पे आपको यार क्या लुक्स मिलते हैं। एंड फ्रंट से तो चलो ये थोड़ी बहुत नेक्सॉन की तरह देखने को मिलती है, बट रेयर से बिल्कुल भी नहीं यार। रेयर से बहुत ज़्यादा तगड़ी मिलती है गाड़ी। इसमें एडास भी आ जाता है एंड फ्रेमलेस वाइपर्स आपको देखने को मिल जाएंगे। साइड से अगर मैं बात करूँ तो आप खुद देख सकते हो भाई इसका जो है ये व्हील, यहाँ पे आपको अलॉय व्हील मिल जाता है। एंड अगर मैं बात करूँ साइज़ की तो यहाँ पे आपको जो व्हील्स का साइज़ मिलने वाला है वो 18 इंच का मिल जाता है। Side cladding piano black finish में आपको दी जाती है। O R V Ms piano black treatment में मिलते हैं विथ कैमरा, यानी कि उनके नीचे आपको कैमरा मिल जाता है जो कि 360 डिग्री का साइड कैमरा हो जाता है।
एंड यहाँ के अगर मैं बात करूँ तो ईवी की बैजिंग मिलती है। एंड यहाँ पे देख रहे हो क्या साइड ग्लॉस दी गई है, बहुत ज़्यादा बढ़िया लग रही है देखने में। यहाँ पे भी ये आपको विंडो गार्निश भी पियानो ब्लैक में दी जाती है। ऊपर आपको सनरूफ मिल जाता है, पैनोरामिक सनरूफ काफ़ी ज़्यादा बड़ा है, आप खुद देख सकते हो। एंड एक पियानो ब्लैक एंटीना मिल जाता है। एंड यहाँ पे जो बी पिलर है वो पियानो ब्लैक में मिलने वाला है। एंड यहाँ पे जो डोर हैंडल्स हैं वो आपको कुछ कुछ हद तक एक्स वी सेवन हंड्रेड जो आती थी अभी तक उसकी तरह देखने को लगेंगे, बट काफ़ी ये काफ़ी ज़्यादा बढ़िया क्वालिटी के हैं। यहाँ पे आपको मिल जाता है ये डोर हैंडल्स क्रोमिश ट्रीटमेंट के साथ। यहाँ पे पियानो ब्लैक फिनिश, नीचे आपको यहाँ पे एम्बिएंट लाइट मिलती है, ये देख रहे हो आप। यहाँ पे मैं आपको अभी जला के दिखाऊंगा। नीचे आपको बोतल होल्डर एंड यहाँ पे जो सीट है आपको वेंटिलेटेड मिल जाती है को driver side and height adjustable आपको मिलती है, बट आपको मैनुअल ही करनी पड़ेगी। बाकी यहाँ पे अगर मैं बात करूँ ग्लव बॉक्स की तो साइज़ देखो यार, आदमी फ़ैन हो जाए यार, क्या साइज़ मिलता है, मतलब काफ़ी ज़्यादा डीप है, विथ लाइट मिलता है एंड काफ़ी ज़्यादा सामान आपका आ जाता है। यहाँ पे ये देख रहे हैं, ये चीज़ एम्बिएंट लाइट मिल जाती है आपको और भाई बहुत ज़्यादा लग्जरियस है। ड्राइवर साइड डोर पे जाके मैं आपको दिखाऊंगा अंदर जाके। एंड ये एक जो कूप टाइप का डिज़ाइन दिया गया है वो इस गाड़ी को बहुत ज़्यादा प्रीमियम बनाता है। एंड भाई मतलब की पे से ही इसका बूट ओपन हो जाता है। पीछे वाली भी आपको डिस्क ब्रेक ऑफर हो जाती है, आप देख रहे हो यहाँ से। एंड आगे वाली भी आपको डिस्क ब्रेक्स मिलती हैं। तो सेफ्टी वाइज इस गाड़ी में फाइव स्टार रेटिंग आपको मिल ही जाएगी। ऑब्वियसली टाटा की गाड़ी है, six six number of air bags मिल जाते हैं आपको। और यार जो कलर जो निकाल रहे हैं ना टाटा टाटा वाले, बहुत ज़्यादा बढ़िया निकाल रहे हैं। पीछे एक स्पॉइलर डिफोगर्स मिल जाएगा देखने के लिए। एंड ये स्पॉइलर बहुत ज़्यादा स्पोर्टी लुक दे रहा है गाड़ी को। ये देख रहे हो भाई किस तरीके से इसकी जो टेल लाइट्स डिज़ाइन की गई है, ये देख रहे हो आप इंडिकेटर्स, मतलब यार आफ्टर मार्केट कुछ वर्क कराने की ज़रूरत ही नहीं है। यहाँ पे सेंटर में टाटा का लोगो, उसके नीचे नीचे आपको कैमरा मिल जाता है। Tata Curvv ev की बैजिंग मिल जाती है देखने के लिए। एंड भाई रिफ्लेक्टर्स जो हैं आपको नीचे की तरफ देखने को मिल जाएंगे। और यहाँ पे अगर मैं बात करूँ तो ये देख रहे हो रिफ्लेक्टर्स वगैरह भी बढ़िया है। ये पियानो ब्लैक ट्रीटमेंट। एंड यहाँ पे अगर मैं खुल के बात करूँ गाड़ी को तो यहाँ से आप ओपन कर सकते हो, अदरवाइज़ की से भी आप ओपन कर सकते हो। ये देख रहे हो कुछ इस तरीके से जो जैसे कि आपको अभी तक हैरियर या सफारी में देखने को मिलता था, वो उस तरीके से यहाँ पे भी देखने को मिल जाएगा। यहाँ पे लाइट मिल जाएगी पीछे। एंड बूट स्पेस की मैं क्या ही बात करूँ यार, इतना ज़्यादा बड़ा 500 लीटर्स का बूट स्पेस मिल जाता है बे, और क्या ही चाहिए यार। यहाँ पे आपको कुछ स्पेस देखने को मिल जाएगा एंड ये हुक्स वगैरह देखने को मिल जाएंगे। एंड यहाँ पे अगर मैं बात करूँ तो स्पेयर व्हील या नीचे रहने वाला है। एंड इसमें आपको ये पंचर किट भी मिल जाती है, मतलब आप इसमें जो है कभी कभार आपकी गाड़ी की जब हवा निकल जाए तो इससे आप इजीली भर सकते हो। और ये वैसे चार्जर है इसका, यहाँ से मतलब इसको चार्ज कर सकते हो। तो बढ़िया है ये गाड़ी काफ़ी।
एंड अगर मैं बात कर लूँ इस गाड़ी में आपको इस सस्पेंशन जो है पीछे और आगे दोनों जगह चेंज करे गए हैं, बहुत ज़्यादा अच्छे डाले गए हैं। पीछे आपको एक JBL का सब वूफर देखने को मिल जाता है, जैसे इस गाड़ी का साउंड सिस्टम भी काफ़ी ज़्यादा इम्प्रूव्ड होने वाला है। बाकी यहाँ पे दो दो एलईडी लाइट्स मिल जाती है नंबर प्लेट के लिए एंड इजीली आप यहाँ से बंद कर सकते हो। और अगर मैं बात कर लूँ इस गाड़ी के व्हील बेस की तो पच्चीस सौ साठ एम एम तक का आपको कंपनी ऑफर कर देती है। अब भाई चलते हैं इस गाड़ी के अंदर और क्या कुछ फीचर्स मिल जाते हैं उनकी बात कर लेते हैं। तो ये देख रहे हो आप ड्राइवर साइड डोर, यहाँ पे आपको ये पियानो ब्लैक ट्रीटमेंट, ये सॉफ्ट टच मिल जाता है, बहुत ज़्यादा अच्छा लग रहा है देखने में पावर विंडोज़ के कंट्रोल्स। एंड यहाँ पे आपको ये मिल जाते हैं इंटीरियर के डोर हैंडल्स क्रोमिश फिनिश में, ये पियानो ब्लैक ट्रीटमेंट। नीचे आपको एम्बिएंट लाइट मिल जाती है, यहाँ पे ये देख रहे हो येलो कलर की जो लाइट जल रही है वो, यहाँ पे ये ट्विटर वगैरह की बेसिंग। एंड यहाँ पे मिल जाते हैं आपको ओ आर वी एम्स के एडजस्टमेंट एंड फोल्ड अनफोल्ड के कंट्रोल्स। ये सीट जो है आपको इलेक्ट्रॉनिकली एडजस्टेबल मिलती है विथ वेंटिलेटेड सीट्स जो हैं वो आपको ऑफर हो जाती हैं। एंड यहाँ पे आपको ब्रेक एंड स्पीड पेडल देखने को मिल जाएगा। इसको पावर पेडल भी हम कह सकते हैं क्योंकि ये एक ईवी है। यहाँ से आप इंजन हुड ओपन कर सकते हो एंड यहाँ पे आपको कुछ स्पेस मिल जाता है जहाँ पे आप कुछ रख भी सकते हो। एंड ये देखो भाई कितनी प्रीमियम चीज़ें इसमें यूज़ की गई हैं। यहाँ पे आपको ये सॉफ्ट टच, ये फिनिश कार्बन फाइबर टाइप, मतलब इसको सिल्वर फिनिश आप कह सकते हो। और बैठ के अगर मैं बात करूँ तो एक सॉलिड फील तो आ ही जाता है इसकी बिल्ड क्वालिटी को लेके। और ये देखिए भाई इसका इंटीरियर कितना ज़्यादा लग्जूरियस है। यहाँ पे आपको पूरा लेदर रैप्ड स्टीयरिंग व्हील मिलता है एंड स्टीयरिंग व्हील पे भी डुअल टोन दिया गया है यार, सिल्वर प्लस आपका ये जो बीज कलर जो आप देख रहे हो वो। और इग्निशन देखो भाई इस गाड़ी का कितना ज़्यादा अच्छी थीम आती है। सामने आप जो एमआईडी देख रहे हो उसमें आपको सारी की सारी चीज़ें मिल जाएंगी। एडास के कंट्रोल स्टीयरिंग व्हील पे मिल जाते हैं एंड मल्टीमीडियाज़ के सारे कंट्रोल्स आपको मिल जाएंगे। एंड यहाँ पे अगर मैं बात करूँ ऊपर तो यहाँ पे आपको टिकट होल्डर वगैरह देखने को नहीं मिलता है। यहाँ पे भी एयर बैग की वेजिंग जो है वो मिल जाती है। एंड सेंटर में टाटा का लोगो जो कि एक डिजिटली तरीके से शो होता है वो काफ़ी बढ़िया लगता है अब टाटा की कार्स में। मतलब एक लग्जरियस प्लस आपको एक बजट वाली गाड़ियों में बहुत ज़्यादा अच्छी तरीके से ये सारी चीज़ें देना तो ये टाटा ही कर सकता है और कोई नहीं कर सकता यार। बहुत ज़्यादा अच्छी कंपनी है यार टाटा, इंडिया के लिए नहीं बल्कि बाहर वालों के लिए भी बहुत ज़्यादा अच्छी कंपनी हो जाती है क्योंकि इस प्राइस रेंज में यार और क्या ही आता है। एक गाड़ी जो है साढ़े सत्रह लाख से स्टार्ट होती है और बाईस लाख में आपको इतनी तगड़ी गाड़ी मिल जाती है। एंड यहाँ पे इतनी बढ़िया जो है बड़ी स्क्रीन आपको देखने को मिलती है यार, और क्या चाहिए। यहाँ पे इंफोटेनमेंट की अगर मैं बात करूँ तो यहाँ पे करीब करीब 12.29 इंचेस का इंफोटेनमेंट मिलता है। एंड होम पे जाके आप ये सारी चीज़ें देख सकते हो कितनी ज़्यादा जो है फीचर्स इसमें मिल जाते हैं। तो मतलब बहुत सारे फीचर्स हैं यार, बहुत ज़्यादा फीचर लोडेड कार ये हो जाती है। एंड ये है भाई इसकी कैमरा क्वालिटी। अब मैं बात करूँ ना कैमरा क्वालिटी की तो मुझे ना अभी तक मतलब बहुत ज़्यादा सही कैमरा क्वालिटी लगती है यार। मतलब जो हैरियर सफारी आती है उनकी भी कैमरा क्वालिटी इसी तरीके की है बिल्कुल। और बिल्कुल भी अब मतलब जो स्क्रीन है वो लैग नहीं करती, मतलब बिल्कुल भी हैंग वगैरह ये होती नहीं है, कोई सवाल ही नहीं है। और बहुत ज़्यादा बढ़िया Android Apple auto car play wireless आपको मिल जाता है। यहाँ पे जो है आपका जो फ्रेश मतलब जो फ्रेश एयर के लिए यहाँ पे आपको इनबिल्ट एयर प्योरीफायर भी मिल जाता है शायद से, यहाँ पे जो लिखा गया। एम्बिएंट लाइट भी काफ़ी ज़्यादा अच्छी मिलती है इसमें, मतलब कुछ अलग तरीके की आपको देखने को मिलेगी। नाइन नंबर ऑफ़ स्पीकर्स मिल जाते हैं, हाँ भाई, इंक्लूडेड ट्विटर्स। यहाँ पे सॉफ्ट टच आपको देखने को मिल जाएगा। एंड नीचे आपको एसी वगैरह के कंट्रोल्स मिल जाते हैं एंड काफ़ी सारे और कंट्रोल्स भी मिल जाते हैं जो कि नीडेड होते हैं गाड़ी में। एक अच्छी गाड़ी को बनाने के लिए जो सारे के फीचर, सारे के सारे फीचर्स जो आने चाहिए ना, वो इस गाड़ी में आ जाते हैं। यहाँ पे आपको 360 डिग्री कैमरे के लिए एक अलग से बटन भी मिल जाता है, तो उसको आप दबा के आराम से 360 डिग्री के मतलब इंफोटेनमेंट में अलग से जाने की ज़रूरत नहीं है, यहीं से आप इसको स्विच करो और देख सकते हो। यहाँ पे आपको इंजन स्टार्ट स्टॉप बटन जो है वो देखने को मिल जाएगा। यहाँ पे आपको गियर बॉक्स देखने को मिल जाता है। गियर बॉक्स क्या कहें यार, इसको मोड्स मिल जाते हैं, driving, neutral, reverse and parking. And तीन तीन मोड्स आपको eco, normal and sport mode मिल जाता है। इलेक्ट्रॉनिक पार्किंग ब्रेक मिल जाती है, वायरलेस चार्जिंग पैड मिल जाता है। एंड ये जो एरिया है ना सेंटर वाला, बहुत बढ़िया लगता है। यहाँ पे आर्मरेस्ट की मैं बात करूँ तो अच्छा खासा स्पेस तो दे दिया जाता है, मतलब डीप काफ़ी ज़्यादा है इसमें, आप अच्छा खासा मतलब थोड़ा बहुत सामान रख सकते हो। एडजस्टेबल तो नहीं है आर्मरेस्ट, बट काफ़ी जो है डिस्टेंस मेंटेन करता है, जिससे आपका जो है हैंड आराम से रेस्ट कर सकता है। ऊपर सनरूफ मिल जाता है आपको, इसके कंट्रोल्स आपके यहाँ पे मिल जाते हैं। यहाँ पे आपको मिल जाता है एक वैनिटी मिरर, बट कोई भी लाइट नहीं दी गई। लाइट की थोड़ी बहुत कमी आपको देखने को मिल जाएगी, मतलब वैनिटी मिरर के यहाँ पे। एंड ये है इसका सनरूफ, भाई वन टच पे ओपन होता है और ये सारा का सारा ओपन हो जाता है, मतलब बहुत ज़्यादा बड़ा है यार। मतलब मेरे जैसे तीन लोग इसमें से आराम से बाहर निकल सकते हैं यार, तो मतलब बहुत ज़्यादा बढ़िया है। ये अभी और पीछे हो जाएगा थोड़ा, अगर मैं एक और बार बटन को प्रेस करूँगा तो बढ़िया है, मतलब काफ़ी सही साइज़ का आपको जो है सनरूफ भी मिल जाता है। एंड इतनी अच्छी बिल्ड क्वालिटी, बहुत बढ़िया, ज़्यादा मतलब ज़्यादा कोई ऐसे फीचर नहीं दिए गए जो फालतू हों, सारे के सारे काम के फीचर मिलते हैं, मतलब सारे के सारे फीचर्स काम के। एंड टाटा ये काम कर रहा है तो भाई उसके लिए एक लाइक ज़रूर से बनता है। और भी कई गाड़ियाँ लॉन्च होने वाली हैं हाल ही में, तो उसके लिए भी आप चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो, बहुत जल्द आपको वीडियो देखने को मिल जाया करेंगी। एंड इस गाड़ी की अगर मैं एक और अच्छी बात बताऊं तो ये आपकी जो zero to hundred only eight point six second में तय करेगी, मतलब ये भी बहुत ज़्यादा अच्छी बात है कि इसके स्पीड वगैरह भी काफ़ी ज़्यादा अच्छी मिल जाती है। और चलते हैं पीछे और बात कर लेते हैं इसके सेकंड रो में आपको क्या कुछ फीचर्स मिल जाएंगे उनके बारे में। तो ये देख रहे हैं, ये यहाँ पे ये ग्लो होता है जो इसका डोर हैंडल है ना, वो इसमें मतलब बहुत ज़्यादा बढ़िया फीचर है। मतलब मैं फीचर गिनाते गिनाते भाई खुद पागल हो जाऊँगा, इतने ज़्यादा मस्त मस्त फीचर आपको मिल जाती हैं। पीछे आपको ये देख रहे हो, सॉफ्ट टच दे दिया जाता है। एंड यहाँ पे जो है इंटीरियर के डोर हैंडल्स क्रोमिश ट्रीटमेंट में आने वाले हैं। ये जो देख रहे हैं आप यहाँ पे ये पावर विंडोज़ का कंट्रोल्स, ट्विटर की बेसिंग, जेबीएल की बेसिंग आपको स्पीकर्स पे देखने को मिल जाएगी, bottle holder and nine number of speakers तो मैंने इसमें बता ही दिया आ जाते हैं। एंड सीट पीछे वाली काफ़ी ज़्यादा कंफर्टेबल है। एंड एक चीज़ ये रही वो लाइट जो मैं आपको जला के दिखाने वाला था भाई, ये एम्बिएंट लाइट आपको यहाँ पे भी मिलती है। और मैं बैठ के बात करूँ पीछे वाली सीट पे तो एक अच्छा खासा मुझे नी रूम मिलता है। एक सेकंड में इधर देख के मतलब इधर जाके बताता हूँ, क्योंकि ये सीट थोड़ी सी पीछे हो रखी है जिससे आपको कुछ ज़्यादा समझ में नहीं आएगा स्पेस वाइज, बट यहाँ पे आपको आ जाएगा। मेरी हाइट सिक्स फीट है और उसके अकॉर्डिंग आप स्पेस देखो काफ़ी ज़्यादा बढ़िया है। ये आगे वाली सीट जो है ना वो भी काफ़ी ज़्यादा पीछे है, तो उस वजह से फिर भी थोड़ा बहुत कम स्पेस आपको दिख रहा होगा, बट भाई बहुत ज़्यादा है, बहुत बढ़िया स्पेस है। यहाँ पे भी ये एम्बिएंट लाइट आपको देखने को मिल जाएगी। ये लाइट देख रहे हैं आप येलो कलर की जो जल रही है ऊपर सनरूफ के पास, वहाँ पे भी आपको लाइट्स मिलती हैं। तो मतलब एक नाइट का जो व्यू है ना वो गाड़ी बहुत ज़्यादा बढ़िया दे देगी। पीछे आपको एक आर्मरेस्ट मिल जाता है जहाँ पे आपको टू टू कप होल्डर्स भी देखने को मिल जाएंगे। एंड पीछे सारे के सारे एडजस्टेबल हेडरेस्ट मिल जाते हैं। एंड जो अंडर थाई सपोर्ट है वो भी एक नंबर दिया गया है गाड़ी में। यहाँ पे ये पियानो ब्लैक ट्रीटमेंट, तो मुझे पर्सनली ये गाड़ी बहुत पसंद आई है। इस गाड़ी के जो है मतलब ग्राउंड क्लियरेंस वगैरह आप कह सकते हो वो भी बहुत ज़्यादा बढ़िया आपको मिल जाता है। करीब करीब 186 एम एम का आपको ग्राउंड क्लियरेंस इस गाड़ी में देखने को मिल जाएगा। इस गाड़ी की जो लेंथ आपको मिलती है 4310 एम एम तक की मिल जाती है एंड विड्थ गाड़ी की 1810 एम एम की मिल जाती है। एंड अब बात कर लेते हैं गाड़ी की जो है मेन चीज़ बोनेट को खोल के कि आपको उसके बोनेट के अंदर क्या कुछ देखने का मिलता है, उसकी भी मैं बात कर लेता हूँ। तो भाई इस वेरिएंट में आपको 55 के डब्ल्यू एच की बैटरी मिलने वाली है, जो कि ये टॉप वेरिएंट है। एंड अगर आप इसके मतलब जो लोअर वेरिएंट की तरफ जाओगे तो वहाँ पे आपको 45 के डब्ल्यू एच की बैटरी देखने को मिल जाएगी। इसकी जो ड्राइविंग रेंज है वो आपको 585 किलोमीटर तक की देखने को मिलती है, यानी कि भाई साढ़े पाँच सौ से भी ज़्यादा। और अगर इसके जो लोअर वेरिएंट की मैं बात करूँ 45 के डब्ल्यू एच की जिसमें बैटरी आती है, तो उसकी आपको ड्राइविंग रेंज मिल जाएगी करीब करीब 502 किलोमीटर तक की। मतलब दोनों ही वेरिएंट काफ़ी ज़्यादा बढ़िया हो जाते हैं। ऊपर आपको मतलब इलेक्ट्रॉनिक होने के बावजूद भी काफ़ी अच्छी इंसुलेशन फैसिलिटी मिल जाती है। आप देख सकते हो इसका इंजन बहुत ज़्यादा जो है बढ़िया, इंजन क्या कह सकते हैं यार, इसे बैटरी कह सकते हैं एंड मोटर कह सकते हैं। एंड ईवी की बेसिंग भी मिलती है भाई आपको, तो बढ़िया है काफ़ी ज़्यादा। बाकी आपको परफॉर्मेंस की मैं बात करूँ तो 165 किलोमीटर्स मतलब 165 बी एच पी आपको मिल जाएगा एंड 215 एन एम तक का टॉर्क आपको गाड़ी दे देगी। फ्रंट व्हील ड्राइव है, इलेक्ट्रिक है एंड भाई बहुत ज़्यादा बढ़िया मुझे लगी। इसका डीजल वेरिएंट की अगर आपको वीडियो देखनी हो तो वो भी जल्द आने वाली है। आप चैनल को जल्दी से जल्दी सब्सक्राइब करें एंड वीडियो को एंड तक देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you so much for watching this video till end.